Hello everyone, happy Diwali and welcome to our YouTube channel keep it simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे हमारी 2021 की जो Diwali की Stock Picks थी उनके बारे में कि भाई पिछली Diwali से लेकर के इस Diwali तक उनकी क्या परफॉर्मेंस रही है। और लेटर इन द डे मैं एक और वीडियो लेकर के आऊंगा जिसमें कि हम इस Diwali की जो Stock Picks हैं उसके बारे में डिस्कशन करेंगे और अगले साल की Diwali पे उसको रिव्यू करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम अपनी 2021 में जो Stock Picks दी थी उसके बारे में बात करें तो 2021 में आपको पता होगा कि Diwali के टाइम पे T20 World Cup चल रहा था, जैसा कि इस साल भी चल रहा है, और उसी की लाइंस पे हमने 18 stocks दिए थे, जैसे कि इंडिया की टीम ने 18 प्लेयर्स सेलेक्ट किए थे। हालांकि अनफॉर्चुनेटली इंडिया का कैंपेन काफी खराब रहा था 2021 में और इंडिया फर्स्ट राउंड में ही बाहर हो गया था। तो हमने अपनी जो टीम बनाई थी उसमें 11 मेन stocks, अ, अ, सेलेक्ट किए थे और उसके अलावा 4 रिजर्व्स थे, यानी कि ऐसे stocks जिनका कि उस टाइम पे जो वैल्यूएशन है वो हाई था लेकिन अच्छी क्वालिटी के stocks थे, बट वैल्यूएशन हाई की वजह से हमने सजेस्ट किया था कि उसमें अच्छी खासी गिरावट आ जाए तभी आप उसमें इन्वेस्ट कीजिए। और 3 हमने रिस्की जो कि mid to small cap, uh, stocks थे वो, अ, सेलेक्ट किए थे। अ, तो ये हमारा squad था पिछले साल के stocks का और हम अगले पेज में हम डिस्कस करेंगे कि पिछले एक साल में इन्होंने कैसा परफॉर्म किया है। और अब अगर हम अपनी मेन टीम यानी कि जो 11 stocks हमारे प्राइमरली जो हमने सजेस्ट किए थे उसके बारे में बात करें तो अगर आपने सभी, अ, stocks में एक एक शेयर लिया होता तो आपके 15,531 रुपए लगते, अ, Diwali 2021 में, और आज की डेट में उनकी जो वैल्यू थी वो 15,676 रुपए होती। तो यानी कि सिर्फ 0.9% की ओवरऑल इसने रिटर्न दी है। हालांकि जो हमने अपना टारगेट लगाया था वो ये लगाया था कि हमारी कोशिश होगी कि ये निफ्टी 50 से बेटर परफॉर्म करे, और निफ्टी 50 ने पिछले एक साल में जैसे कि निराश किया है तो वो 17,829 के लेवल पे था और वो आज की डेट में 17,576 पे है। तो निफ्टी 50 ने 1.4% की नेगेटिव रिटर्न दी है। तो हमारी रिटर्न काफी खराब है, एफडी से भी काफी खराब है, लेकिन निफ्टी 50 जो हमने अपना बेंचमार्क बनाया था उसको हमने, अ, लकीली बीट किया है। अगर हम अपने इंडिविजुअल स्टॉक वाइज बात करें, अ, तो 5 ऐसे stocks रहे हैं जिन्होंने काफी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, खास करके आईटीसी जिसने कि 55.7% की रिटर्न दी है, एमएनएम 48%, Cipla 24.3%, इसके अलावा एयरटेल ने भी 14% की रिटर्न दी है और HUL ने 10.1% की। और जो सबसे ज्यादा निराश किया है जिन stocks ने उसमें से HDFC Life है जिसने कि 21% से ज्यादा की नेगेटिव रिटर्न दी है, Tata Motors 18% की नेगेटिव रिटर्न, इसके अलावा इन्फोसिस और TCS क्योंकि आईटी stocks ने काफी निराश किया है तो इन्होंने भी 10% से ज्यादा की नेगेटिव रिटर्न दी है। HDFC Bank ने 9% की नेगेटिव रिटर्न दी है और रिलायंस ऑलमोस्ट न्यूट्रल रहा है, जितने पिछले साल पे जो इसका प्राइस था वही अभी इसका प्राइस है। तो हमारा का-, कह सकते हैं कि 50% stocks ने, अ, अच्छा परफॉर्म किया है, 50% ने खराब किया है।
और एक स्टॉक न्यूट्रल रहा है। और अगर हम डिविडेंड को ऐड करें, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी में डिविडेंड एडेड नहीं होता, अगर हम डिविडेंड को ऐड करें तो हमारी जो रिटर्न है वो 1.8 परसेंट रही है, क्योंकि इसमें से कुछ स्टॉक हैं जैसे कि टीसीएस ने पैंतालीस रुपए का डिविडेंड दिया है, आईटीसी ने साढ़े ग्यारह रुपए का। तो इसको अगर सबको मिलाएं तो सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस अगेन आईटीसी की होती है। ओवरऑल डिविडेंड मिला के इसने 60.9 परसेंट की रिटर्न दी है पिछले एक साल में, और एमएनएम ने 49.4 परसेंट की। और सबसे खराब रिटर्न अगेन HDFC Life की आती है 21.4 परसेंट और उसके बाद टाटा मोटर्स की। और अगर हम निफ्टी बीस देखें जिसमें कि डिविडेंड इंक्लूडेड होता है, तो इसने 0.6 परसेंट की नेगेटिव रिटर्न दी है। तो ओवरऑल हमारी रिटर्न काफी खराब है, लेकिन फिर भी निफ्टी फिफ्टी के जो इंडेक्स है या बीज है उससे हमने बेटर परफॉर्म किया है। और अब अगर हम अपने रिजर्व्स और एक्स्ट्रा की परफॉर्मेंस देखें तो रिजर्व्स में ये चार शेयर्स थे जो कि हमने बोला था कि ओवर वैल्यूड हैं, तो इसको अच्छी खासी गिरावट में आप लीजिए। तो इसमें अगर हम देखेंगे तो दो स्टॉक्स ने तो काफी अच्छा परफॉर्म किया है, खासकर एल एंड टी जिसने कि 10.4 परसेंट की रिटर्न दी है और विद डिविडेंड 11.7 परसेंट की। कोटक महिंद्रा ने 3.7 परसेंट की और विद डिविडेंड 3.8 परसेंट की। और एच डी एफ सी लिमिटेड भी हम बोल सकते हैं कि ठीक ठाक है, इसने 9.8 परसेंट की दो नेगेटिव रिटर्न दी है, लेकिन अगर हमने 10 परसेंट नीचे लिया होता तो मोटा मोटी ये न्यूट्रल रहता और विद डिविडेंड इसने 8.7 परसेंट की नेगेटिव रिटर्न दी है। लेकिन सबसे ज्यादा निराश यहाँ पे अगेन आईटी स्टॉक ने किया है टेक महिंद्रा, जिसने कि 23 परसेंट की नेगेटिव रिटर्न दी है और डिविडेंड को भी मिला लिया जाए तो 20 परसेंट से ज्यादा की नेगेटिव रिटर्न है। तो ओवरऑल इस सेगमेंट में ये ओवर वैल्यूड थे, तो हमें लग ही रहा था कि ये स्टॉक्स शायद इस साल में परफॉर्म ना करें, लेकिन टेक महिंद्रा ने फिर भी इसमें सबसे ज्यादा निराश किया है। और अगर हम मिड कैप और स्मॉल कैप सेगमेंट में जो तीन रिस्की स्टॉक्स सजेस्ट किए थे उसमें आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने तो काफी अच्छा परफॉर्म किया 12.4 परसेंट, खासकर पिछले तीन महीनों में इनका शेयर बहुत तेजी से भागा है। लेकिन ऑरो फार्मा और एमजीएल इन दोनों ने बहुत ही ज्यादा बुरी परफॉर्मेंस दी है। ऑरो फार्मा 23.5 परसेंट नीचे है और एमजीएल 22.2 परसेंट और विद डिविडेंड भी ये लगभग 20 परसेंट के आसपास नीचे हैं। हालांकि एमजीएल में जो रशिया यूक्रेन का कंफ्लिक्ट है वो एक अनप्लान्ड इवेंट था, उसकी वजह से इसमें काफी गिरावट आई है, लेकिन फिर भी ऑरो फार्मा और एमजीएल ने काफी ज्यादा निराश किया है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस काफी खराब रही है। हालांकि निफ्टी फिफ्टी के लिए भी ये साल काफी मुश्किल था। तो आप हमें बताइए कि भाई आपने इसमें से अगर कोई शेयर लिया था या आपके लिए बेस्ट शेयर और वर्स्ट शेयर पिछले एक साल में कौन सा रहा है। और लेटर इन द डे हम एक 2022 की भी शेयर रिकमेंडेशन लेके आएंगे और फिर हम देखेंगे कि अगली Diwali पे कैसे परफॉर्म किया और उम्मीद करेंगे कि इस साल से बेटर हम परफॉर्म कर पाएं। Thanks so much for watching the video and God bless you all.